भाई आज हम लोग 4.3 का क्वेश्चन नंबर 8 को कंटिन्यू करेंगे। यार क्वेश्चन नंबर 8 में दिया हुआ है कि एक ट्रेन यूनिफॉर्म स्पीड से, एकदम समान स्पीड से, ना कम ना बेसी, यूनिफॉर्म स्पीड से एक जगह से दूसरे जगह जाता है। उन दोनों जगह के बीच का दूरी है 360 किलोमीटर, 360 किलोमीटर। वो डेली जाता है आता है अपना यूनिफॉर्म स्पीड से, लेकिन एक दिन क्या हुआ, उसने अपना ट्रेन का स्पीड बढ़ा दिया, 5 किलोमीटर पर आवर स्पीड बढ़ गया। तो भाई पहले जितना देर में पहुंचता था ना, उससे एक घंटा पहले पहुंचा। दूरी वही था, बस थोड़ा सा स्पीड बढ़ाया तो एक घंटा पहले पहुंच गया। तो चलो यार ट्रेन का यूनिफॉर्म स्पीड को हम लोग एक्स मान लेते हैं, है ना। और डिस्टेंस कितना था भाई, 360 किलोमीटर। अच्छा ट्रेन का नया स्पीड कितना है भाई, पहले का स्पीड से 5 किलोमीटर पर आवर स्पीड ज़्यादा, तो पहले का स्पीड में से 5 किलोमीटर पर आवर ज़्यादा जोड़ दिए तो यार नया डिस्टेंस कितना होगा भाई। डिस्टेंस कहाँ से नया होगा, डिस्टेंस तो उतना ही ना होगा, 360 का 360 किलोमीटर। अच्छा भैया एक फॉर्मूला तो जानते हो ना, speed is equal to distance by time. तो यार हमें टाइम निकालना है, तो time is equal to distance by speed होगा। हाँ भाई तो हमें टाइम निकालना है, तो दोनों केस में टाइम निकालते हैं। ऊपर वाला केस में टाइम हो जाएगा 360 बाई एक्स, डिस्टेंस 360 है, स्पीड एक्स है। अब सेकेंड वाला केस में टाइम हो जाएगा 360 बाई एक्स प्लस फाइव, क्योंकि इसका स्पीड 5 किलोमीटर पर आवर बढ़ गया है। भाई जब स्पीड कम था तो ज़्यादा टाइम लगता था, और जब स्पीड ज़्यादा हुआ तो टाइम कम लगा। तो स्पीड कम था उसमें से स्पीड ज़्यादा था उसको माइनस कर देते हैं, तो 1 आना चाहिए, तो is equal to 1 मैंने लिख दिया है। अब इसका एलसीएम लेके सॉल्यूशन निकालते हैं। एलसीएम मैंने ले लिया है, उसके बाद इसका सॉल्यूशन निकाल रहा हूँ। Minus three sixty x is equal to zero. यार देखो भाई इसमें थ्री सिक्सटी प्लस में है और थ्री सिक्सटी माइनस में है, तो दोनों कट जाएगा, प्लस माइनस दोनों जीरो हो जाता है। तो यार eighteen hundred is equal to x square plus five x आ गया। तो x square plus five x minus eighteen hundred is equal to zero, eighteen hundred को हम लोग इधर ले आए तो ऐसा हो जाएगा। तो यार अब इसको फैक्टराइज करते हैं। 5 को ऐसा दो नंबर में तोड़ना है जिसको गुना करने से 1800 आए, माइनस 1800 आए और जोड़ने से 5 आए। तो यार 45 और 40 को गुना करने से 1800 आता है और इसको माइनस करने से तो 5 ही आएगा। अब भाई इसको जो ब्रैकेट के अंदर है उसको एक तरफ लिख देते हैं और जो ब्रैकेट के बाहर है उसको एक तरफ लिख देते हैं, is equal to zero. अब आइदर और करके दोनों को जीरो के इक्वल टू कर देते हैं। ऐसा ही ना करते हैं भाई एक्स का वैल्यू निकालने के लिए। तो x is equal to minus forty five और x is equal to forty five kilometre per hour. तो यार माइनस फोर्टी फाइव तो नहीं होगा, क्योंकि कोई ट्रेन जा रहा है तो उसका स्पीड माइनस फोर्टी फाइव थोड़े ना होगा, उसका 40 ही होगा। तो यार उसका एक्चुअल स्पीड 40 है। चलो तब यार अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 में बताया गया है कि दो गो नल है, एगो छोटा नल है एगो बड़ा नल है। जब हम लोग दोनों नल से पानी चालू कर देते हैं और उसको एक टैंक में जमा करते हैं तो यार वो टैंक को भरने के लिए Nine into three by eight hours लगता है। तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करते हैं, seventy five by eight hours लगता है। क्वेश्चन में बोला गया है कि वही ड्राम है, उतना ही बड़ा ड्राम है, अगर हम लोग दोनों नल को एक साथ ना चला के छोटा नल को अलग चलाएँ और बड़ा नल को दूसरा ड्राम में अलग चलाएँ, तो छोटा नल से ड्राम भरने में कितना देर लगेगा और बड़ा नल से ड्राम भरने में कितना देर लगेगा, बस यही बताना है भाई। सिंपल तो क्वेश्चन है यार। इसमें एक हिंट भी दिया हुआ है, छोटा नल से ड्राम भरने में जितना टाइम लगता है ना, उससे दस घंटा कम टाइम लगता है बड़ा नल से ड्राम भरने में, क्योंकि यार ये बड़ा है, ज़्यादा ज़्यादा पानी आएगा, छोटा नल में तो छुरुक छुरुक पानी आएगा, बहुत देरी लगेगा भरने। चलो हम लोग मान लेते हैं कि छोटा नल से पानी भरने के लिए एक्स आवर्स टाइम लगता है, तो बड़ा नल से पानी भरने के लिए x minus ten hours time लगेगा। हम लोग लिख लेते हैं, let the time taken by small tap to fill a tank is equal to x hours, then the time taken by big tap to fill a tank is equal to x minus ten hour. क्योंकि यार क्वेश्चन में ही बोला गया है कि छोटा नल से पानी भरने में जितना टाइम लगता है ना, उससे दस घंटा कम टाइम लगता है बड़ा नल से पानी भरने के लिए, तो एक्स माइनस टेन आवर्स लिख दिए। अच्छा यार, टोटल टाइम कितना दिया हुआ है? टोटल टाइम मुझे याद है seventy five by eight hours दिया हुआ था। यार जब ऐसा क्वेश्चन रहे ना तो कुछ अलग तरीका अपनाना होता है। हम लोग सबसे पहले ये निकालते हैं कि एक घंटा में छोटा नल से ड्राम का कितना पार्ट भरता है, मतलब एक घंटा अगर हम लोग छोटा नल को चलाते हैं तो ड्राम कितना भरता है, और एक घंटा अगर हम लोग बड़ा नल को चलाते हैं तो ड्राम कितना भरता है, इसको निकाल लेंगे तो हमें फ़ायदा होगा भाई। चलो ना यार, कितना फ़ायदा होता है हम लोग अभी क्वेश्चन बनाने के टाइम ही बताते हैं। तो एक घंटा में कितना भरता है वो कैसे पता चलेगा भाई? जितना टाइम दिया है ना बस उसका रिवर्स करना है, रिवर्स कर देने से हमें पता चल जाएगा। तो इसका रिवर्स कर दिए। यार ये तो सिर्फ छोटा वाला का है, बड़ा वाला नल का भी तो निकालना होगा कि बड़ा वाला नल को अगर हम लोग एक घंटा चलाते हैं तो कितना ड्राम भरता है, मतलब ड्राम का कितना जगह भरता है। तो चलो हम लोग बड़ा वाला नल का भी निकालते हैं। इसमें भी वो सेम करना है, रिवर्स कर देना है। तो एक्स माइनस टेन था तो one by x minus ten हो जाएगा। यार टोटल टाइम दिया है ना उसको भी रिवर्स करना होगा, क्योंकि सबको रिवर्स कर रहे हैं तो टोटल टाइम को भी रिवर्स करना होगा, ठीक है। अब यार कुछ नहीं करना है, जो हम लोग रिवर्स करके निकलाए हैं ना टाइम, दोनों को जोड़ देना है, इक्वल टू करके जितना टाइम दिया हुआ है बस वही लिख देना है। तो मैंने इसको लिख दिया। यार इसको बनाने के लिए ना थोड़ा ज़्यादा जगह लगेगा, इसलिए मैंने ऊपर का जो लिखा था ना उसको साफ कर दिया और इसको यहाँ कोना में लिख दे रहा हूँ। अब इसको सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करने के लिए तो इसका एलसीएम लेना होगा भाई। एलसीएम लेने के लिए दोनों को मल्टीप्लाई ही कर देते हैं। अब इसको सॉल्व करना है, मैंने एलसीएम ले लिया है, अब ऊपर का भी लिखते हैं is equal to eight by seventy five. इसको और सॉल्व करना होगा, x plus x two x minus ten. अब नीचे वाला का x into x x square और x into minus ten minus ten x is equal to eight by seventy five. अब यार इसको क्रॉस मल्टीप्लाई ही करना होगा और दूसरा कोई उपाय नहीं है। तो मैंने इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, अब यार इसको पूरा मल्टीप्लाई करने से हमारा आ गया, पूरा मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा इतना आ गया। अब यार एक तरफ लाते हैं ना, इसको इधर लाते हैं तो 150, यार एट्टी एक्स उधर माइनस में था तो इधर आके प्लस में हो जाएगा। अब माइनस सेवन हंड्रेड फिफ्टी, अब एट एक्स स्क्वायर उधर प्लस में था तो इधर आके माइनस में हो जाएगा। भाई एक्स स्क्वायर वाला को शुरू में लिखा जाता है ना, इसलिए हम इधर लिख देते हैं। माइनस इसमें भी लगा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, शुरू में लिखो चाहे लास्ट में लिखो, साइन मैटर करता है। अब यार एक्स वाला को दोनों को जोड़ देते हैं। अब फाइनली हमारा ये इक्वेशन आ गया है। अब इसमें से माइनस को कॉमन ले लेते हैं यार। जब हम लोग माइनस को कॉमन लेते हैं तो जो प्लस वाला साइन होता है ना वो माइनस हो जाता है, और जो माइनस वाला साइन होता है वो प्लस का हो जाता है, ठीक है। उसके बाद जो इधर है उसको मैं इधर लिख देता हूँ। उसके बाद इसको फैक्टराइज करना है। 750 और 8 को गुना करने से 6000 आएगा। अब इसको प्राइम फैक्टराइज करते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन कर रहे हैं यार, इसका थोड़ा लंबा जाएगा ना। चलो फाइनली इसका प्राइम फैक्टराइजेशन भी हो गया। अब इसको गुना करके ऐसा दो नंबर बनाना है जिसको जोड़ने से माइनस टू हंड्रेड थर्टी आए। तो दो पचे दस पचे पचास दूनी सौ दूनी दो सौ, एगो दो सौ हो गया, और दो पचे दस या तीस, एगो तीस हो गया। तो दोनों में से माइनस लगा देने से और दोनों को जोड़ देने से 230 आ जाएगा। हाँ यार, एगो दो सौ हो गया और एगो तीस हो गया ना, तो minus two hundred x minus thirty x plus seven hundred fifty is equal to zero आ गया ना। अब भाई कॉमन लेना होगा, एट एक्स को कॉमन लेना होगा। अब यार अंदर आ जाएगा एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ माइनस थर्टी को कॉमन लेते हैं तो अंदर का प्लस है तो वो माइनस हो जाएगा, क्योंकि हम लोग माइनस कॉमन लिए हैं। अब यार ब्रैकेट के अंदर वाला को अलग लिख देते हैं और ब्रैकेट के बाहर वाला को अलग लिख देते हैं, आइदर और दोनों को जीरो के इक्वल कर देते हैं। तो हमारा फाइनली आ गया x is equal to twenty five और x is equal to thirty by eight. यार thirty by eight not applicable होगा, क्यों होगा? देखो भाई 8 से 30 को डिवाइड करने से 3.75 आता है। अब यार x is equal to three point seven five आया, तो हम लोग माने थे कि छोटा वाला नल से ड्राम भरने में एक्स घंटा लगता है और बड़ा वाला नल से ड्राम भरने में एक्स माइनस टेन घंटा लगता है। तो यार अगर, अगर हम लोग एक्स के जगह में 3.75 रख के 10 को माइनस करेंगे तो टाइम माइनस में आ जाएगा और टाइम कभी माइनस में नहीं आता है, इसलिए हम लोग का thirty by eight not applicable होगा और x is equal to twenty five ये सही होगा। ये समझ में आया ना यार। तो भाई छोटा वाला नल से ड्राम में पूरा पानी भर-, भरवाने के लिए 25 घंटा लगता है और बड़ा वाला नल से पानी भरवाने के लिए 10 घंटा कम लगता है, मतलब 15 घंटा लगता है। यार ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, इसलिए मैंने इसको थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेन करके बताया और टाइम भी ज़्यादा लिया, इसको थोड़ा ध्यान देना। चलो 10 नंबर की ओर बढ़ते हैं। 10 नंबर में बोला गया है कि दो गो ट्रेन है, एक वो जनरल ट्रेन है, जनरल ट्रेन मतलब उसमें सामान वामान लाद के ले जाया जाता है, और दूसरा पैसेंजर ट्रेन है। पैसेंजर ट्रेन मतलब वहाँ आदमी लोग बैठता है और उसमें से एक जगह से दूसरे जगह जाता है। तो क्वेश्चन में बोला गया है कि जो जनरल ट्रेन है ना यार, उसका पैसेंजर ट्रेन का स्पीड से 11 किलोमीटर पर आवर स्पीड ज़्यादा है। तो दोनों एक जगह से दूसरे जगह जाता है, मैसूर से बेंगलुरु जाता है।
अब मैसूर से बेंगलुरु का दूरी है 132 किलोमीटर, दोनों मैसूर से बेंगलुरु ही जाता है, लेकिन जो जनरल वाला ट्रेन है उसका पैसेंजर ट्रेन से 11 किलोमीटर पर आवर स्पीड ज़्यादा है। तो चलो हम लोग पैसेंजर वाला ट्रेन का स्पीड एक्स किलोमीटर पर आवर मान लेते हैं। तो यार जनरल वाला ट्रेन का स्पीड कितना होगा, 11 किलोमीटर ज़्यादा है, तो एक्स में से 11 जोड़ देंगे, है ना, तो x plus eleven kilometre per hour general वाला ट्रेन का स्पीड हो गया। अब भैया डिस्टेंस तो सेम ही होगा 132 किलोमीटर, दोनों तो मैसूर से बेंगलुरु ही ना जा रहा है यार, तो 132 किलोमीटर ना ट्रेवल करेगा। क्वेश्चन में और एक चीज़ बोला है कि जो जनरल वाला ट्रेन है ना वो पैसेंजर ट्रेन से एक घंटा पहले पहुंचता है। तो यार इसमें भी वही फॉर्मूला लगेगा, speed is equal to distance by time. क्यों इसको लगा रहे हैं, क्योंकि यार क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जनरल वाला ट्रेन पैसेंजर से एक घंटा पहले जाता है। अगर हम लोग पैसेंजर ट्रेन का टाइम से जनरल ट्रेन का टाइम को माइनस कर देते हैं तो वन आना चाहिए। चलो तब यार जनरल वाला ट्रेन का टाइम निकालते हैं। तो time is equal to distance by speed होगा। डिस्टेंस 132 किलोमीटर दिया हुआ है और स्पीड एक्स प्लस इलेवन किलोमीटर। अब पैसेंजर ट्रेन का भी टाइम निकालो, डिस्टेंस हो जाएगा 132 और speed is equal to x hours. तो यार दोनों का टाइम निकल गया। अब दोनों को माइनस कर देते हैं। शुरू में हम लोग पैसेंजर ट्रेन का टाइम लिखेंगे, क्योंकि यार पैसेंजर ट्रेन ज़्यादा टाइम लेता है और जनरल ट्रेन कम टाइम लेता है, तो जनरल ट्रेन का टाइम नहीं लिख दिए। अब दोनों को माइनस कर देने से वन आता है। यार इक्वेशन तो बन गया है, इसका भी सेम प्रोसेस है, जैसे हम लोग पहले वाला को बनाए सेम ये भी बनेगा। पहले हम लोग इसका एलसीएम लेंगे। हमारा एलसीएम लेने के बाद इक्वेशन आ जा रहा है, ये आ गया। ये देखो यार 132 एगो प्लस में है और एगो माइनस में है, दोनों कट जाएगा। अब नीचे का सोल्व करके क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, x into x equal to x square और x into eleven equal to eleven x हो जाएगा। यार यहाँ पर 1452 है, 50 लिख दिए थे <laughs> भाई। अब 1452 को इधर लेंगे तो 1452 माइनस में आ जाएगा। अब इसको फैक्टराइज करना है भाई, सबसे पहले हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं, उसके बाद इसको गुना करके हम लोग ऐसा दो नंबर बनाएंगे जिसको माइनस करने से 11 आता है। तो यार 44 में से 33 माइनस करने से तो 11 आ ही जाता है, तो माइनस कर देंगे। अब यहाँ पर x को कॉमन ले लेते हैं, x प्लस फोर्टी फोर। अब यहाँ पर माइनस थर्टी थ्री को कॉमन लेते हैं तो x प्लस फोर्टी फोर आ जाएगा इज इक्वल टू जीरो। अब यार जो ब्रैकेट के अंदर है उसको एक तरफ लिखते हैं और जो ब्रैकेट के बाहर है उसको एक तरफ लिखते हैं, आइदर और और करके, और दोनों को जीरो के इक्वल कर देते हैं। अब भाई फाइनली हमारा आंसर आ जाएगा x is equal to minus forty four और x is equal to thirty three. यार भाई कभी तुम ट्रेन को माइनस स्पीड में चलते देखे हो? माइनस फोर्टी फोर का स्पीड में चल रहा है, तो ये तो नोट अप्लीकेबल होगा। हमारा आंसर होगा x is equal to thirty three. तो हमारा पैसेंजर ट्रेन का स्पीड 33 निकल गया, तो हमारा जनरल ट्रेन का स्पीड निकालने के लिए 33 में से 11 जोड़ देंगे तो हमारा आ जाएगा 44 किलोमीटर पर आवर। अब यार लास्ट क्वेश्चन को बना देते हैं भाई। बोला गया है कि दो स्क्वायर है, दोनों स्क्वायर का एरिया को अगर हम लोग जोड़ते हैं तो 468 स्क्वायर आता है, और अगर हम लोग दोनों स्क्वायर का पेरीमीटर को माइनस करते हैं, बड़ा वाला स्क्वायर का पेरीमीटर में से छोटा वाला स्क्वायर का पेरीमीटर को माइनस करते हैं तो 24 मीटर आता है। तो बताओ दोनों स्क्वायर का साइड कितना कितना मीटर का होगा? भैया क्वेश्चन तो बहुत ज़बरदस्त है, चलो इसको बनाना चालू करते हैं। मान लेते हैं कि बड़ा वाला स्क्वायर का साइड एक्स मीटर है और छोटा वाला स्क्वायर का साइड वाई मीटर है, तो उसको लैंग्वेज में लिख लेते हैं यार, इसको लिखने से नंबर मिलता है, वाई मीटर। भाई एक्स वाई के बगल में मीटर मीटर लिख लेना ना। चलो तब यार दोनों का पेरीमीटर निकालते हैं। स्क्वायर का पेरीमीटर निकालने का फॉर्मूला होता है फोर इंटू साइड, तो साइड है एक्स मीटर तो four into x is equal to four x. छोटा वाला स्क्वायर का पेरीमीटर हो जाएगा four into y is equal to four y. तो दोनों का पेरीमीटर निकल गया है। अब, अब बड़ा वाला स्क्वायर का पेरीमीटर में से छोटा वाला स्क्वायर का पेरीमीटर को माइनस कर देते हैं तो 24 आता है। थोड़ा सा देखो तो यार इसमें 4 कॉमन लिया जा सकता है, 4 कॉमन ले लिए, हमारा इक्वेशन छोटा हो गया। भाई कभी ऐसा दाव मिले ना तो छोड़ना मत, कॉमन लेने का दाव मिले तो ले लेना। हमारा x is equal to six plus y आ जाएगा, इसको हम लोग इक्वेशन 1 मान लेते हैं। अब दोनों का एरिया निकालते हैं तो बड़ा वाला स्क्वायर का एरिया हो जाएगा एक्स स्क्वायर, क्योंकि बड़ा वाला स्क्वायर का साइड है एक्स, और छोटा वाला स्क्वायर का एरिया हो जाएगा वाई स्क्वायर। अब यार दोनों का एरिया को जोड़ने से कितना आता है 468 मीटर स्क्वायर, तो दोनों का एरिया को जोड़ दिए। तो भैया हम लोग का इक्वेशन 1 में क्या लिखा हुआ है, इक्वेशन 1 में लिखा हुआ है x is equal to six plus y. हम लोग एक्स के जगह में सिक्स प्लस वाई रख सकते हैं ना। हाँ भैया, तो सिक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर प्लस वाई का square is equal to 468 metre square. अब ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर में है तो a square plus b square plus two a b लिख दिए plus y square is equal to 468। अब यार इसको सॉल्व करना है भाई, 468 को इधर ले लेते हैं ना यार, प्लस माइनस है, इसको तो समझाना नहीं ना पड़ेगा, तुम भी इतना समझदार हो भाई कि प्लस माइनस को भी समझाना पड़े। 2 कॉमन आ रहा है, कॉमन ले लेते हैं। कॉमन लेने के बाद हमारा इक्वेशन छोटा हो जाएगा, तो इसको फैक्टराइज करने में आसानी होगा। 216 का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं भाई, पहले प्राइम फैक्टराइजेशन हो गया यार। अब इसको गुना करके ऐसा दो नंबर बनाते हैं जिसको जोड़ने से 6 आ जाए, तो गुना करके हमारा बन गया 12 और 18, है ना। तो y square plus eighteen y minus twelve y minus two hundred sixteen is equal to zero. इधर वाई को कॉमन ले लेते हैं और इधर माइनस बारह को कॉमन ले लेते हैं, माइनस ट्वेल्व को। अब यार ब्रैकेट वाला को एक साथ लिख देते हैं और ब्रैकेट के बाहर वाला को एक साथ लिख देते हैं, और आइदर और और करके दोनों को एक जीरो के इक्वल कर देते हैं।
तो हमारा y is equal to minus eighteen और y is equal to twelve. यार माइनस एटीन तो नॉट एप्लीकेबल होगा, ये वाला सही आंसर हो जाएगा। तो y हम लोग छोटा वाला स्क्वायर का साइड को माने थे ना, तो बड़ा वाला स्क्वायर वाला साइड कितना होगा? यार इक्वेशन वन याद है, x is equal to y plus six था, तो y की जगह में ट्वेल्व रखो और उसमें सिक्स जोड़ दो तो एटीन आ गया, बड़ा स्क्वायर का साइड एटीन आ गया। चलो बाय, मिलते हैं नया चैप्टर में।